नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आरसीसी किसी भी आरसीसी बीम का हम लोग depth of neutral axis कैसे फाइंड करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे अभी हमें क्वेश्चंस दिया है, इसका हम सॉल्यूशन करते हैं। तो यहाँ हमें क्वेश्चंस में क्या बोला है, determine the depth of neutral axis of a beam. Beam का साइज दिया है, बीम कितना है, two two fifty into four hundred M M का बीम है विथ, और इसमें स्टील जो हम लोग को रेनफोर्समेंट जो यूज़ हुआ है क्या क्या दिया है हम लोग को, थ्री बार्स यूज़ हुआ है, ट्वेंटी एम एम का थ्री बार्स यूज़ हुआ है। And also check for the type of the section, ये कौन सा किस टाइप का सेक्शन है, अंडर एनफोर्समेंट है या ओवर एनफोर्स है या बैलेंस सेक्शन है। तो हम लोग को यहाँ से एक total depth of neutral axis का फॉर्मूला हम लोग का यहाँ पे हम लोग जानते हैं, हम लोग जानते हैं total tension, total tension, total tension of the beam is equal to यहाँ टोटल कंप्रेशन, कंप्रेशन। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, कंप्रेशन करके हम लोग इसको इक्विलिब्रियम में करके हम लोग यहाँ से depth of neutral axis का फॉर्मूला फाइंड करते हैं। तो टोटल टेंशन हम लोग को बीम में कि, कितना होता है, zero point eight seven eight seven F Y, F Y A S T, A S T is equal to क्या होता है, total compression zero point three six F C K, F C K zero point three six F C K B into X U, B B X U होता है। तो अभी हम लोग को एफ वाई, एफ वाई क्या होता है, यील्ड स्ट्रेंथ ऑफ स्टील होता है, यील्ड स्ट्रेंथ ऑफ स्टील और S T area of steel. तो अभी हम लोग को पहले यहाँ पे एरिया ऑफ the steel हम लोग फाइंड कर लेंगे और गिवन क्या क्या दिया हम लोग को बी ई लिख देंगे। तो गिवन हम लोगों को क्या दिया है, आ, ये जो है गिवन हम लोग को दिया है B is equal to two fifty दिया है M M and D is equal to हम लोग को क्या दिया है फोर हंड्रेड एम एम दिया है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या दिया है, एरिया, एरिया ऑफ स्टील यहाँ से हम लोग फाइंड कर लेंगे। तो area of steel A S T हम लोगों को क्या होगा, होगा ए एस टी हम लोगों को फाइंड होगा, ये थ्री, थ्री नंबर्स ऑफ बार है कितना ट्वेंटी एम एम का, तो pi by four into twenty square. So यहाँ से हम लोग एरिया ऑफ the steel कितना मिलेगा, तो हम लोग को यहाँ से एरिया ऑफ the steel मिलेगा nine forty two point five M M square. हम लोगों को और क्या क्या यहाँ पे क्वेश्चंस में दिया है, तो क्वेश्चन में हमें M twenty grade of concrete use किया है, तो यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट निकल जाएगा, ये कितना होगा twenty newton per M M square. So अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, फाइंड करेंगे का, तो यहाँ से अभी हम लोग को इधर इसको अगर इस इधर ले जाएंगे तो हमें क्या होगा, axis depth of neutral axis कितना मिलेगा, यहाँ पे लिख देते हैं ये, तो हम लोग को depth of neutral axis zero point eight seven F Y A S T, A S T by zero point three F C K, F C K is in is N B. So अब हम लोग को यहाँ से Depth of depth of neutral axis neutral axis हम लोग को यहाँ पे पुट कर देंगे तो निकल जाएगा X U is equal to कितना होगा, तो zero point eight seven, zero point eight seven और F Y yield strength of steel कितना दिया, एफ हम लोग कितना यूज़ किए हैं grade of steel F E four hundred fifteen, तो हम लोग को F Y is equal to कितना होगा four fifteen newton per M M square yield strength of steel. तो यहाँ से अभी हम लोग four nine four hundred fifteen into S T area of the steel कितना मिला है nine forty two point five M M square, so nine forty two point five M M square divided by हम लोग को zero point three F C K, zero point three F C K, F C K कितना characteristic of steel, characteristic strength of concrete कितना मिला है twenty newton per M M, so twenty into B, B कितना दिया हम लोग को, ये बी हम लोग को टू फिफ्टी एम एम दिया है, तो यहाँ से हम लोग पुट कर देंगे बी। तो अभी हम लोग को यहाँ से depth of neutral axis कितना मिलेगा, तो depth of neutral axis हमें मिलेगा यहाँ से, अगर हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं तो हम लोग को one eighty nine M M, one eighty nine हम लोग को depth of neutral axis मिलेगा। अभी हमें क्वेश्चंस में क्या बोला है, हम लोग को चेक करना है कि ये मतलब कौन सा हम लोग को अंडर एनफोर्समेंट सेक्शन है या बैलेंस सेक्शन या ओवर एनफोर्समेंट है। तो इसको हम लोग कैसे चेंज करते हैं, तो यहाँ से अभी हम लोग पहले क्या यहाँ से फाइंड करेंगे limiting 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 value of limiting value value of neutral axis, neutral neutral axis. यहाँ से हम लोग को limiting value of neutral axis that is हम लोग एक्स यू, एक्स यू क्या मैक्स से डिनोट करते हैं, तो एक्स यू मैक्स से। तो अभी हम लोग को X U max, X U max, X U max, X U max by D D is equal to कितना होगा, तो हम लोग को जीरो पॉइंट फोर एट होगा। तो अभी जीरो पॉइंट फोर एट हम लोग को क्यों हुआ, क्योंकि हम लोगों को ग्रेड ऑफ कंक्रीट की, सॉरी ग्रेड ऑफ स्टील कितना दिया है एफ ई फोर हंड्रेड फिफ्टीन। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे एक I S code है हम लोग का, हाँ इस I S code में देखिए हम लोग को X U max by D का वैल्यू हम लोग को ग्रेड ऑफ स्टील अलग अलग के लिए अलग अलग दिया होता है। तो एफ ई फोर हंड्रेड फिफ्टीन हम लोग यूज़ किए, इसलिए यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर एट यूज़ किए। अगर हम लोगों को यहाँ पे एफ ई टू फिफ्टी दिया होता है या एफ ई फाइव हंड्रेड, तो हम लोग ये या ये वैल्यू यूज़ करते। तो अभी हम लोग ने यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव, तो अभी हम लोग X U, X U max का, एक्स यू मैक्स का वैल्यू फाइंड करेंगे। तो एक्स यू मैक्स का वैल्यू हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, सो एक्स यू मैक्स का वैल्यू फाइंड करने के लिए हम लोग को डी, तो zero point four eight, zero point four eight into हम लोग को डी से इंटू करना होगा। सॉरी, यहाँ पे हम लोग को जो इफेक्टिव डेप्थ है तो ये स्मॉल डी से हम लोग डिनोट करते हैं। तो यहाँ पे फोर हंड्रेड है, तो यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, फोर हंड्रेड से इंटू करेंगे, सॉरी फोर हंड्रेड। तो यहाँ पे अभी हम लोगों को जो मिलेगा X U max, X U max का वैल्यू हमें कितना मिलेगा, तो एक्स यू मैक्स का हमें वैल्यू मिलेगा यहाँ पे One ninety two, one ninety two M M मिलेगा। तो अभी हमें कि एक्स यू का वैल्यू कितना है, एक्स यू का वैल्यू हमें मिला है आ, यहाँ पे एक्स यू का one eighty nine, X U one eighty nine M M दिया है और एक्स यू मैक्स का हमें कितना मिला है one ninety two M M M M दिया है। तो हम लोग को सॉरी यहाँ पे X U max, X U max one ninety two दिया है। तो हेंस हम लोगों को क्या यहाँ पे X U, X U is less than X U max या X U max is greater than X U. तो यहाँ से अभी हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग को इस तरह का कंडीशन बनता है, जब एक्स यू का वैल्यू हम लोग को लेस होता है एक्स यू मैक्स से, तो इस सेक्शन क्या बोलते हैं, since the section is the section the section is under reinforcement, under reinforcement forment section. तो हम लोग अंडर रेनफोर्समेंट सेक्शन का मतलब क्या होता है कि हम लोग को अंडर रेनफोर्समेंट सेक्शन का मतलब होता है कि स्टील जो होता है हम लोग को पहले परमिसेबल लिमिट अपना जो होता है वो क्रॉस करता है और as compare to concrete. So हम आई होप आपको ये पता चल गया होगा depth of neutral axis कैसे फाइंड करते हैं। तो थैंक यू।